नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नीज में आपका स्वागत है खब्रों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार के बैंकों में आए 2,000 नोट के 188 करोर रुपे बिहार के माधिमिक विद्यारियों में सिक्षकों के 32,916 पद खाली देश में CBDC का इस्तमाल करने वाला पहला नगरने का बना पटना माइनस कंपनिया वह बैंक नहीं जब कर पाएगी गाड़ी क्वालिफायर एक में डॉट बॉल की जगत दिखा पेड का इमोजी इसके साथ ही बरते हैं शाम तक की बड़ी खबरों के ओर विस्तार से बिहार के बैंकों में आए 2,000 नोट के 188 करोर रुपे बीते दिन यानी की मंगलवार से Reserve Bank of India के दिये गए नर्देश के अनुसार सभी बैंकों में 2,000 रुपे के नोट को बदलवानी के श्रवात कर दी गई है ऐसे में बिहार में बीते दिन भारतिय स्टेट बैंक, राष्ट्रे कृत बैंक, नीजी छेतर के बैंक और सकार्टा बैंक की 7,644 साखाओं के साथ एक हजार से अधिक अल्ट्रा स्मॉल साखाओं में 2,000 रुपे के नोट के कुल 188 करोर रुपे जमा कराए गए हैं इसके साथ ही कई लोग ऐसे भी हैं जो 2,000 रुपे का नोट जमा करानी के लिए डाग घड में अपना खाता भी खुलवाड़े हैं ऐसे में बीते दो दिन में राचे के डाग घड़ों में करीब 70,000 नए खाते खोले गए हैं अब की जानकारी के लिए बता दे कि RBI के दोरा जारी किये गए गाइडलाइन के नुसार आप बैंकों में 30 सितंबर 2023 तक बिना किसी ID और बिना कोई फॉर्म परे 2,000 रुपे के नोट जमा करा सकते हैं बिहार के माध्यमिक विद्यालियों में सक्छकों के 32,916 पद खाली नई सक्छक नेमवाली के तहट जिला सक्छा काड़यालिय के द्वारा सक्छा विभाग को राचे के 38 जिलों के माध्यमिक स्कूलों में सक्छकों के खाली पदों की सूची जारी कर दी गई है बता दे कि जारी किये गया है, इस सूची से यह जानकारी निकल कर सामने आई है कि राज्य के सभी जिलों में माध्यमिक स्कूलों में कुल 32,916 सक्षकों के पदर रिखते हैं, जिन में हिंदी, इंग्रिश, विग्यान, गनत और सोसल साइंस के सबसे जादा 193 पदर रिखते ह कहा गया है कि अंतर जिला सहिस सभी अंतर नियोजन निकाईयों में सक्षकों एवं पुस्तारा धक्षों के तबादले अभी नहीं बलकि जून महीने में किये जाएंगे। अस्थान पर बिहार के बकसर की गरिमा लोहिया आई है वहीं उनके अलावा राजदानी पटना के रहने वाले राहुल के द्वारा UPSC में दसवा रैंक हासल किया गया है इसके अलावा अररिया के अविनाश कुमार ने सत्रवा रैंक अपने नाम किया है वहीं अगर हम टॉ चारवा रैंक मधुवनी से अकांचा ने 371 और मनीश को 711 रैंक प्राप्थ हुआ है इनके लावा भी बिहार के कई छात्रे ऐसे हैं जिन्होंने UPSC 2022 में अपना अच्छा रैंक प्राप्थ किया है बिहार में वजरपात से हुई मौत पर CM नितीश ने जिताई सम्वीदना बीतदन बिहार के अलग-अलग जिलों में वजरपात से कुल 6 लोगों की मौत हो गई जिसमें दरभंगा से 3 वेगुसराय से 2 और वैशाली से एक व्यक्तिक शामिल है बता दे कि इन 6 लोगों की मौत पर बिहार के मुख्यमंतरी नितीश कुमार के द्वारा गहरी सोक समीद इतना व्यक्त की गई है उन्होंने कहा कि वह आपदा के इस घरी में प्रभावित परिवारों के साथ है इसके साथ है जिन भी लोगों की मौत वजरपास से हुई है उन्हें नितीश कुमार के द्वारा अंगदान के रूप में ततकाल 4-4 लाक रुपे देने का निर्देश दिया गया है इसके अलावा मुख्यमंत्री के द्वारा सभी से अपील भी की गई है कि खड़ाब मौसम में पूरी सतर्कता बरते और साथ ही खड़ाब मौसम होने पर वजरपास से बचाओ के लिए आप्दा प्रबंधन विवाग द्वारा समय समय पर जारी के गएकर बिहार पुलिस के चक्र में एक क्लिक में खुल जाती है बदमाशों की कुंडली, बिहार में अपराधियों का पुलिस से बचना मुश्किल हो गया है, कई बार ऐसा होता है कि पुलिस की गिरफ्त में आए अपराधि, खुद को नर्दोश बताकर बचनी की कोशिश करते है, लेकिन बता दे कि अब बिहार पुलिस के पास एक ऐसा मोबाइल एप है जिसके मदस सर्फ एक क्लिक से अपरादी की जर्मकुंडली सामने आ जाती है बता दे कि हम जिस आप की बात कर रहे हैं उसका नाम चक्र एप है जिसमें किसी भी अपरादी की मामलों को लेकर जेल में ग लोगों के द्वारा नहीं किया जा सकता यकेवर पुलिस विभाग के लिए है नियोजिस सक्षकों के ट्रांसफर पोस्टिंग को सिक्षा विभाग ने दी मन्जूरी सिक्षा विभाग के दोरा राचे के सभी नियोजिस सक्षकों के ट्रांसफर और पोस्टिंग के लिए ह खोड़ा इंतजार करना होगा क्योंकि विभाग की ओर से इसको लेकर कोई हरी जंडी नहीं दिखाई गई है। का अपयोग संपुर्ण पतना नगर निगम छेतर में किया जाएगा। वालू मिद्वार में से हैं। यहाँ खबर आपके लिए हैं। कार्याले परिचारी का चयन लिखित परिच्छा क्या अधार पर होगा। आपके जानकाडी के लिए बता दे कि इस परिच्छा को लेने के लिए मालू हो कि यह परिच्छा में मैट्रिक अस्तर के कुल 95 अंकों के 100 प्रशन पूछे जाएंगे। लिखित परिच्छा में किसी ने 60 सही उतर दिये तो उसका प्रापतांग 57 होगा। और इसी के आधार मेधा सुची बनाई जाएगी। फाइनस कंपनिया वा बैंक नहीं जब्त कर पाएगी गारी। के साथ ऐसा किया जाता है तो और ओपी एजन पर वा अरने के खिलाफ के इस दर्ज किया जा सकता है। कोई भी रिकावरी एजन किसी सक्चम प्राधिकार के आधेश के गिरवी पड़ी गारियों को जब्त न करें और अगर किसी बैंक को या फाइनस कंपनियों को अपने रिन की वसूली यदी बंधक बनाई गई गारियों को जब्त वा निलामी के जरीय करना है तो वे 2002 में संस सरकार के 9 साल पूरे होने के उपलक्ष में की जाएगी मालूमों किस रैली में बीजेपी के बड़े बड़े दिककत जनीता भी मौजूद हो सकते हैं वह इश किलाववा यह भी कहा जा रहा है कि रैलीों में पीम रहिंध्र मोदी के द्वारा भी संबोधित किया जा सकता है लेग दरसल लोग सब अचनौव में बिहार की 35 सीटों पर जीत हांसल करने के लिए बीजेपी की ओर से अगले एक महीने तक महा संपर का भियान चलाया जाएगा जिसमें कई तरह के कारिक्रम आयोजित किया जाएंगे मालूमों के सभियान को लेकर पार्टी की ओर से रोड मैं भी तयार कर लिया गया है संसद भवन के उद्गाटन समारों का भैसकार करेंगे विपक्षी दल जबसे यह फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी के दोरा संसद भवन का उद्गाटन किया जाएगा तब से देश के सभी विपक्षी दलो के दोरा के इंद्र सरकार के इस फैसले का विरोत किया जा रहा है बता दे कि समुद्दे को लेकर राज़त के साजिश सभा संसद और प्रवक्ता मनोष जह के दोरा कहा गया है कि सविधान सर्वोग पड़ी है इसले कोई भी ऐसी चीज नहों जोसे राश्ट्रपती के मान में कमी आए जबसे यह फैसला लिया गया है कि नय संसद भवन का उदगाटन पीये मोधी के दोरा किया जाएगा तबसे सभी दलों के दोरा सुझाव और सलाह दिया गया है कि संसद का उदगाटन राश्ट्रपती द्राप्दी मुर्मूर के दोरा किया जाना चाहिए परमपडाओं और रवायतों के अनुकूल है लेकिन पीम मोदी किसी को सुने नहीं और वह अपने मन की करते हैं ऐसे में तमाम विपक्षी दलों के दोरा नर्नलिया गया है कि हम इसका बहिशकार करेंगे उन्होंने कहा कि इतिहास सब कुछ याद रखेगा यह प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को याद रखना चाहिए नियोजिस सक्चकों के मुद्दे पर सुसील मोदी का बयार एक बार फिर से बिहार के पुर्व उपमुखे मंत्री और बीजेपी सांस सुसील कुमार मोदी के दोरा महागडबंधन सरकार में शामिल वामपन्थी दलो पर नियोजिस सक्चकों के मुद्धे को लेकर नितीज सरकार उसके सहयोगी दलो पर करारा हमला बोला गया है उन्होंने कहा कि वामदल के लोग नियोजिस सक्चकों के मुद्दे पर घरियाली आसू बहार हैं। अगर आप भी अपनी गर्मी के चुट्टियां अपने पड़िवार या अपनी दोस्तों के साथ गोआ में मनाना चाहते हैं तो आपके लिए खुश खबरी है। अपने नर्धारिस्ता में दोपहर दो दस बजे पटना के लिए उरान भड़ेगी और शाम चार सताइस बजे पटना एयरपोर्ट पर पहुँचेगी। उसके बाद यही फ्लाइट साम पांच नौ बजे पटना एयरपोर्ट से गोआ के लिए उरान भड़ेगी। वहीं बदवार को यह फ्लाइट मोपा एयरपोर्ट से सुभर 9.35 बजे उरान भड़ेगी और 12.20 बजे पटना पहुचेगी। इसके बाद यही फ्लाइट वापसी में 4.30 बजे उरान भड़ेगी और रात 9.35 बजे मोपा एयरपोर्ट पहुचेगी। स्क्रीन पर डॉट बॉल की जग पेर की इमोजी दर्शकों को देखने के लिए मिल रही थी बता दे कि ऐसा इसलिए हो रहा था। क्योंकि BCCI के दोरा क्वालिफायर मैच में एक खास योजना बनाई गई थी जिसकी लोग भी जम कर तारीफ कर रहे हैं। मालब हो कि BCCI ने योजना बनाई थी कि IPL 2023 प्लेफ में फेगी गई हर डॉट बॉल पर उनके दोरा 500 पेर लगाए जाएंगे इसी के तहत बीते दिन ब्रॉटकास्टर स्पोर्स स्टार के दोरा क्वालिफायर मैच में डॉट बॉल की जग पेर की इमोजी दिखाई गई थ गया इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रॉल 107.2 चार उपे और डीजल स्पोर्स पर प्रति लिटर में मिल रहा है। बतादी कि बिहार में पिट्रॉल का रेट सबसाला किसंगंज में हैं जहां पिट्रॉल एक सो नौव दसम्लो छेश्टिन रूपए प्रति लीटर और डीजल श्यानौव दसम्लो दो तीन रूपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है गल्शेटर पूछे के सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों नरपेजाओं हमें अमारी कमेंट स्क्सिन बॉक्स में लिख कर दिया है जरूंने हमारी पूछे हसksi सवाल का जवाब दिया है आपके नुसार आज IPL 2023 के Eliminator मुकावले में LSG और MI में से कौन सी टीम जीत हासिल कर सकेगी आपने जवाब हमें अमारे comment section में लिख कर ज़रूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तेमाम खब्रों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें और साथ ये अगर आप YouTube से देखे चनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप Facebook से देखे तो पेस को follow करना ना भूले धन्यवाद